Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाते हैं होली स्पेशल recipe जो है gujiya बगैर मावे की। तो इसके लिए कुछ dry fruits ले लेते हैं हम, जो है काजू और किशमिश और बादाम और सूखा नारियल कद्दूकस किया हुआ। और इसके लिए 800 ग्राम मैंने मैदा लिया है। मैदा में हम moyan लगाएंगे तो घी डाल देंगे हम, desi ghee थोड़ा सा पिघला के, और इसको अच्छी तरह हाथों से मलते हुए इसमें मिला लेना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इसको। थोड़ा सा हाथ में लें तो उसकी मुट्ठी बन जाए, ऐसा होना चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसमें थोड़ा सा घी और डाल देते हैं ताकि gujiya हमारी जो है अच्छी खस्ता बन जाए। अब इसके बाद हमें इसको अच्छे से मल लेना है, इसका आटा लगा लेना है पूरी की तरह। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करते हुए हम इसमें आटे को गूंद लेंगे, जिस तरह से पूरी का आटा होता है। इस तरह थोड़ा-थोड़ा पानी करते हुए हमने गूंदना है इसको। और फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे दूध से भी गूंद सकते हैं, लेकिन मैंने इसे पानी से गूंदा है। gujiya को आप खोए के साथ यानी मावे के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन वो थोड़ी सी हैवी हो जाती है, इसलिए मैंने बगैर मावा की gujiya बनाई है। तो हमारा जो आटा है ऑलमोस्ट लग गया है। तो सबसे पहला काम होता है आटा लगाने का। इसको लगा के रख लिया हमने और इसको अब हम ढककर रख देंगे, छोड़ देंगे। तब तक हम स्टफिंग जो है वो तैयार करेंगे। तो इस तरह मल मल के अच्छी तरह से आटे को हमने गूंद के रख लिया। ये हो गया आटा तैयार। अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं। इसके लिए हमने दो चम्मच desi ghee डालना है और आधा कटोरी हमने सूजी इसमें डालनी है। तो सूजी को आपने अच्छी तरह घी में भून लेना है। लो फ्लेम पे काम करना है हमने ये, क्योंकि इसमें हमने रंग नहीं बदलना, हल्का सा सुनहरा ही करना है, खुशबू आ जाए बस उतना, और पाँच मिनट के लिए इसे भूनना है। उसके बाद हमने एक गोला जो कोकोनट होता है, सूखा कोकोनट, वो उसे कद्दूकस कर लिया, उसको भी हमने सूखा भून के रख लिया है। इसके बाद हमने घी डाला पैन में और उसमें हमने dry fruits को फ्राई कर लेना है, रोस्ट कर लेना है इसको। और इसमें अब हमने एक मुट्ठी किशमिश की भी ऐड कर दी है और साथ में इसे थोड़ा सा ही भूनने के बाद हम इसमें दो चम्मच खसखस के ऐड कर लेंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें सूजी और कोकोनट जो हमने भून के रखा है उसे मिला लेंगे, अच्छी तरह इन सबको मिक्स कर लेंगे। ये हमारी जो है स्टफिंग तैयार हो जाएगी। इसके बाद चाहिए हमें मीठा, तो एक कटोरी पिसी हुई चीनी मैंने इसमें ऐड की है और गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है।
इसके बाद हमें हमने चेक कर लिया था इसे, मीठा थोड़ा सा कम लग रहा था तो बाद में मैंने इसमें आधा कटोरी चीनी, पिसी हुई चीनी और ऐड की है। तो टोटल डेढ़ कटोरी चीनी है। बाकी आप अपने स्वादानुसार चीनी ऐड कर सकते हैं, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। इधर हमने अपना आटा को दोबारा से मल लिया है और आटे के हम थोड़े मोटे मोटे पेड़े बना लेंगे जिससे कि हम एक रोल तैयार कर लेंगे। और एक रोल को तैयार करके इस तरह से चाकू से इक्वल पार्ट्स में हमने कट कर लेना है ताकि इसके पेड़े हम बना सकें gujiya के। इस तरह से एक एक पार्ट को आपने हथेलियों में दबाकर ऐसे लोई सी बना लेनी है और चकले पे आपने एक पूरी सी बेलनी है, उसके आधे पार्ट पे आप पानी लगा लीजिए ताकि आप इसको सील कर सकें। उसमें एक चम्मच स्टफिंग भरी है और इसको आपने डबल कर लेना है पूरी को और इस तरह से इसके एजेस जो हैं अच्छी तरह से दबा दबा कर जोड़ लेने हैं, सील कर लेने हैं और एक फोक से हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से फोक से डिज़ाइन बनाना है इसको और एक थोड़े थोड़े पार्ट्स को हमने कट करते जाना है। आप फोक से ही इसे कट कर सकते हैं जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से आप इसको एक पंखुड़ी नुमा शेप दे देंगे। तो ये इस तरह से पिंच करते हुए इसके एंड्स को पिंच कर देना है ताकि एक फूल की जो पंखुड़ी होती है उस तरह की इसकी शेप बन जाएगी। तो एक फ्लावर नुमा ये gujiya हमारी तैयार हो जाएगी। ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। आप चाहें तो फोक के निशान लगाने के बाद वैसे भी छोड़ सकते हैं, आप चाहें तो इस तरह से gujiya को कर सकते हैं। तो एक gujiya और मैं बेल के दिखा देती हूँ आपको। ये पूरी बना ली है आपने, उसके बाद इसको स्टफिंग भर के बंद कर लिया, सील कर लिया। इस तरह से आप फोक की मदद से निशान बना दें और कुछ इक्वल पार्ट्स पे आपने फोक से इसे कट लगा देने हैं इस तरह से, और बस उसके बाद वैसे ही पिंच करते हुए डिज़ाइन बना लेना। इस तरह का डिज़ाइन बड़ा ही खूबसूरत लगता है। तो ये हमारी गुजियाएँ सारे बनकर तैयार हो जाती हैं। इन्हें आप एक बर्तन में ढक कर रख लीजिए और फिर आपने तेल को गरम करना है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, तो ऐसा होना चाहिए कि आप gujiya डालें तो हल्के हल्के बबल्स आने चाहिए। तो ये जो है मैंने बड़े बर्नर पे रखा हुआ था लो फ्लेम पे, लेकिन अब मैं इसको सबसे छोटा बर्नर जो गैस का होता है उस पर रख लूँगी। उसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हम फ्राई करेंगे। अगर आपने इसे हाई फ्लेम पे फ्राई किया तो इसके ऊपर बबल्स बन जाते हैं और ऊपर से तो ये रंग पकड़ लेगी, लेकिन अंदर से मैदा जो है कच्चा कच्चा रहेगा। तो ये देखिए हमारी gujiya सिककर तैयार हुई है। आप लोग अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये gujiya का तरीका कैसा लगा और मेरी video को एक लाइक they दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाइएगा। देखिए कितनी खस्ता हमारी gujiya बनी है। Thanks for watching.